प्यारे बच्चों, हम Great Caliphs Of Islam chapter की रीडिंग comprehension कर रहे हैं। आज हम करेंगे what are digraphs and trigraphs. Digraphs are two letters that team up to make one sound. Digraphs जो हैं वो दो लेटर्स मिलकर एक आवाज़ निकालते हैं। जैसे सी एच है तो बजाय अलहदा अलहदा क और ह की साउंड निकालने के सी एच से च की साउंड निकलती है या क की। इसी तरह कॉन्सोनेंट डाइग्राफ्स जो हैं उनकी एग्जांपल्स में है, जैसे फोटो है तो आप देखें पी एच जो है वो मिलकर एक साउंड बना रहा है, टू लेटर्स मिलकर एक साउंड बनाते हैं एफ की, फोटो। इसी तरह लाफ, लाफ में जी एच जो है वो एफ की आवाज़ निकालता है, तो हम लाफ में L A U G H spelling लिखते हैं, लेकिन बोलने में लाफ। तो ये कॉन्सोनेंट डाइग्राफ्स कहलाते हैं, दो लेटर्स मिलकर एक साउंड निकालते हैं। इसी तरह what is a trigraph? A trigraph is a group of three letters that make one sound. Trigraphs जो हैं वो ग्रुप ऑफ थ्री लेटर्स हैं जो मिलकर एक आवाज़ बनाते हैं। जैसे डी जी ई, ये तीन लेटर्स हैं, ये मिलकर जे की साउंड बनाते हैं। जैसे आपने देखा ब्रिज, ब्रिज जो है Urdu में इसको पुल कहते हैं। ब्रिज में आखिर में डी जी ई जे की साउंड निकालते हैं। इसी तरह टी सी एच जो है वो भी एक ट्राइग्राफ है जो सी एच च की साउंड निकालता है। जैसे watch, W A T C H watch, आप देखें कि इसमें एंड में तीन लफ्ज़ मिलकर एक साउंड बनाते हैं, इनको ट्राइग्राफ्स कहते हैं। फिर है साइलेंट लेटर्स। साइलेंट लेटर्स को खामोश लेटर्स भी कहते हैं। साइलेंट लेटर्स जो हैं वो लिखने में तो लिखे जाते हैं स्पेलिंग्स में, लेकिन उनकी कोई, कोई भी साउंड नहीं होती। जैसे silent letters are letters that appear in the spelling of words but don't make a sound. जैसे ये क्या है, ये नाइफ है, तो नाइफ में हम नून से नून की साउंड निकाल रहे हैं, एन की नाइफ। लेकिन अगर आप इसके स्पेलिंग देखें तो नाइफ लिखा जाता है के एन आई एफ ई, नाइफ। तो के जो है उसको हम साइलेंट लेटर कहते हैं कि स्पेलिंग में तो है लेकिन बोलने में उसकी साउंड नहीं है।
तो प्यारे बच्चों, हम Great Caliphs Of Islam पढ़ रहे हैं, तो हमें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सारे सहाबी जो हैं वो सच बोलते थे, क्योंकि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है, uh, truthfulness leads to righteousness and righteousness leads to paradise. अगर आप, uh, सच बोलेंगे तो आप, uh, जो है वो हक पर होंगे और हक पर रहना, सीधे रास्ते पे रहना आपको जन्नत में ले जाएगा। तो प्यारे बच्चों, आज से अहद करें कि अपने मजाक में भी झूठ नहीं बोलना, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बताए हुए रास्ते पे चलना है, कुरान को तर्जुमे से पढ़ना है और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बताई हुई सुन्नतों पे अमल करते हुए हमेशा सच बोलना है। चाहे बड़े होके आप बिजनेस करें, बिजनेसमैन बने, एक ऑफ, फ़ौज में जाएं या कोई जॉब करें, आपने हमेशा सच्चाई का रास्ता इख्तियार करना है। Read the following paragraph and notice the digraphs, trigraphs and silent letters. अब जो एक पैराग्राफ आपकी बुक में दिया हुआ है आपने वो गौर से पढ़ना है और उसमें से आपने डाइग्राफ्स, ट्राइग्राफ्स और साइलेंट लेटर्स वाले वर्ड्स को अलहदा करना है। Hazrat Umar was the second caliph. अब आप देखें कि इस सेंटेंस में कौन सा वर्ड है जिसमें डाइग्राफ यूज हुआ है। वेरी गुड, पहचान लिया आपने, ये है कैलिफ। इसमें पी एच जो है वो एफ की साउंड निकाल रहा है, दो लेटर्स मिलकर एक साउंड निकाल रहे हैं। नेक्स्ट लाइन है, he was known for his discipline and administration. He was known, वो किस वजह से मशहूर थे? नोन। तो आप देखें नोन में स्पेलिंग के एन ओ डब्ल्यू एन है, लेकिन हम इसको नोन पढ़ते हैं, के की साउंड नहीं है। तो बिल्कुल आपने सही पहचाना, ये जो है वो साइलेंट लेटर है के। In his reign the Islamic empire stretched to Persia, Rome and Egypt. Reign कहते हैं दौरे हुकूमत को, दौरे खिलाफत में। तो आप देखें कि रेन में जी जो है उसकी आवाज़ नहीं आ रही, तो इसलिए रेन में जी जो है वो साइलेंट है। और इसी तरह स्ट्रेच्ड पे अगर आप देखें तो इसमें एक ट्राइग्राफ इस्तेमाल हुआ है, टी सी एच, स्ट्रेच्ड। तो इस्लामी हुकूमत जो है हज़रत उमर के दौर में पर्शिया, ईरान, रोम और मिस्र की सल्तनत तक फैल गई। He granted scholarships to the poor. अब आप देखें कि इसमें कौन सा डाइग्राफ या ट्राइग्राफ इस्तेमाल हुआ है। इसमें स्कॉलरशिप्स में दो जगह जो है वो डाइग्राफ यूज हुआ है। आपने बिल्कुल सही पहचाना, यानी कि वो अपने दौरे हुकूमत में गरीब बच्चों को स्कॉलरशिप्स देते थे, वजीफ़ा देते थे।
He is a role model for Muslims. Muslim leaders should follow in the footsteps of Hazrat Umar if they want to rule with justice. अगर मुसलमान लीडर जो हैं वो इंसाफ के साथ हुकूमत करना चाहते हैं तो उन्हें हज़रत उमर की पैरवी करनी चाहिए। तो प्यारे बच्चों, इसमें आपने पहचान लिया कि कौन सा डाइग्राफ है? वेरी गुड, शुड में एस एच जो है वो एक डाइग्राफ है। हम प्रैक्टिस जो अभी हमने देखा तो डाइग्राफ्स में कैलिफ, स्कॉलरशिप, शुड, ट्राइग्राफ में टी सी एच स्ट्रेच में यूज हुआ और साइलेंट लेटर्स नोन और रेन, के और जी साइलेंट लेटर्स हैं नोन और रेन में। अब आपने make new words with digraph C H, तो आप देखें कि आपके मुंह पे एक है ठोड़ी को चिन कहते हैं, तो चिन में सी एच यूज हुआ है। और इसी तरह चिक, चूजे को English में चिक कहते हैं, इसमें भी सी एच यूज हुआ है। Make new words with digraph W H, तो डब्ल्यू एच में ये देखें ये व्हील है और ये विसल है, विसल सीटी बजा को कहते हैं और व्हील पहिए को। और make new words with trigraph I G H, तो ये बहुत आसान है, आपने लाइट देखी होगी, लाइट इसमें आई जी एच तीन लफ्ज़ मिलकर एक आवाज़ निकालते हैं। इसी तरह नाइट में N I G H T आप देखें तो तीन वर्ड्स मिलकर एक साउंड निकालते हैं। Make new make new words with trigraph T C H, तो ये है वॉच और ये है कैच। उम्मीद है आपको सबक पसंद आया होगा। इस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और वीडियो को शेयर करें।